हालो फ्रेंट्स रादे रादे वंस अगें दिस प्रोफिसर दानी खंडलवाल और लाइब फों मुंबाई थैंक यू बेरी मच्छ आप लोगों ने इतना रेस्पोंस दिया मुझे तो लगा के बेसिक के बाद आप लोग क्या फीडबेक आएगा खेसे रहेगा लेकिन आप लोगों ने बहुत अच्छे से फीडबेक दिया और मुझे मजबूर कर दिया आपको एफम पढ़ाने के लिए और डेफिनिटली नाओ रेडी और पक्का मैं आपको सारे टॉपिक्स जितने भी टक्टिकल आस्पेक्ट हैं एफम के वह आपको जरूर से सिखाऊंगा और ए कि बहुत ही प्यारा टॉपिक है और नेम ऑप टॉपिक इसे लीवरेज आपने इससे सुनाओक ना लीवरेज जारे तो यह अच्छा हो जाएगा तो लेकिन मैंने आपको क्या बता है था कि कभी भी अपने को को कोई भी टॉपिक स्टार्ट करना है बराबर उसको तीन में आप डिवाइट करिए फर्स्ट वाट इस टॉपिक इट्सेल्फ राइट पहला प्रप्रप्रेशन प्रप्रेशन में फर्स्ट वाट इस टॉपिक इट्सेल्फ एन सेकिंड वाट इस टॉपिक इटॉपिक इट्सेल्फ फर्स्ट वाट इस टॉपि सब्सक्राइब करेंगे अगर आपको प्रेक्टिकल इंपोर्टेंस के साब से लेके चलूंगा आपको फटाक से समझ में आएगा आप लुगों का रिक्वेस्ट आया था कि सर थोड़ा सा स्पीड इंक्रीज करें देखे थोड़ा मुझे स्टार्टिंग में स्लो जाने दीजिए यू ट्राइट टू अंडर सेंडा कंसेट एक बार आपका कंसेट क्लियर हो गया आपको बहुत मजाएगा ओके तो त्योरी न बेसिक कंसेट का इंकम स्टेटमेंट याद है इंकम स्टेटमेंट में आपको क्या बताया था कि आपको अगर एफम सीखना है अगर आपको एफम सीखना है भी वांटे टू लन एफम पहले आपका कॉस्टिंग बहुत अच्छे से प्रिपेर होना चाहिए क्योंकि कॉस्ट के बाद ही हम लोग इसके उपर जा पाएंगे बराबर तो theory notes में आपको बाद में लिखाता हूँ पहले आप लिखिए and try to understand करिए leverages क्या चीज है बराबर वो मैं आपको बाद में बताऊंगा पहले आप यह समझे कि इसका importance क्या है day-to-day life में इंकम statement में अपन क्या करते थे पहले बताईए sales sales minus variable cost अपन क्या करते थे बोलो contribution contribution minus fix cost अपन क्या करते थे EBIT EBIT minus interest अपन क्या करते थे EBIT EBIT में से tax minus करेंगे तो अपने को क्या हैगा earning after tax earning after tax में से preference dividend और जो बचेगा that is your earning available to equity shareholder उसको गर अपन डिवाइड करेंगे number of share से तो अपने को क्या आएगा EPS ओके एक बार मैं आपको revise करवा देता हूं देश देश से जोर statement showing income statement showing income जैसे सपोस मेरे पास ये दो कंपनीज हैं आप ये इटक्ब्विश्वार्व ये एकजाम्प्ल आप जारा लिख लिजे चैप्टर सीक्स पहले हें गालीजी लिब्रेजियर फाइनिसिंग्डिजिजिडें स्टेटमेंट सोइंग इंकम बराबर थियोरी नोट्स में बाद में लिखाऊंगा क्योंकि एक बार लॉजिक और इंपोर्मूला डबलब हुए वो अगर आपको समझ में आगया तो आपका काम हो जाएगा आप जाना लिखे स्टेटमेंट सोइंग इंकम कंपनी एंड कंपनी बी तो पहला जाना सेल्स सब्सक्राइब तो कंपनी है आपने बाद रूंपीर यह का सेल 10 लैक्स बी का सेल 10 लैक्स company A का sale 10 lakhs, company B का sale 10 lakhs, then variable cost, suppose 5 lakhs and suppose 5 lakhs, इतना आप copy करते जाएए मेरे साथ, आपको जो balance बच्छेगा, उसको हम क्या बोलेंगे, बोलो, country, mission, 5 lakhs and 5 lakhs, 2 companies हैं अपने पास, company A, company B, company A का sale 10 lakhs, company B का sales 10 lakhs, variable cost, 5 lakhs, 5 lakhs, contribution, 5 lakhs, 5 lakhs, fixed cost, suppose 2 lakhs and suppose 1 lakhs, आपको आ जाएगा, earning before, interest and tax, 3 lakhs and 4 lakhs, यह आपको clear हुआ कि ने, friends, is this clear or not, I'll repeat, 2 companies हैं अपने पास, A and B, A का sale 10 lakhs, B का sales 10 lakhs, A का variable cost 5 lakhs, B का contribution 5 lakhs, B का contribution 5 lakhs, यह 2 lakhs, यह 1 lakhs और यह 3 lakhs और यह 4 lakhs, अगर मैं आपसे पूछता हूँ, leverages को आप भूल जाए, forget it, we are learning leverages, राइट, अगर मैं आपको पूछता हूँ, कि यह दोनों company के अंदर, यह दोनों company के अंदर, कौन सी company risk है, तो आप कैसे बताएंगे, तो एक तरीका यह है, आप बोल जाकते हो, A 3 lakhs रुपे कमा रही है, B 4 lakhs रुपे कमा रही है, इसका मतब एक company risk है, No, I am talking about the business risk, मैं आपसे क्या बात कर रहा हूँ, friends, my dear friends, I am talking about business risk, मैं आपसे क्या बात कर रहा हूँ, business risk, business risk क्यों पर depend करती है, business risk, इसको अपन क्या बोलते है, business risk क्यों पर depend करेगी, operation, इसको operating risk भी बोलते है, इसको क्या बोलेंगे, operating risk भी अपन बोल देंगे, operating risk मीज़ जिस company का fixed cost ज़्यादा है, जिस company का fixed cost ज़्यादा है, वो company आपकी क्या रहेगी, risky, जिस company का fixed cost ज़्यादा है, वो company आपकी क्या रहेगी, risky, अगर ये company ने zero business किया, अगर एक company ने zero business किया, तो आपको कितने का loss हो जाएगा, रुपीज, टू लेक्स, और अगर इसने zero business किया, तो loss कितना होगा, one leg, बढ़ाबर है, इसका मतलब क्या हो गया, अगर अपन operating risk की बात करे, अगर अपन business risk की बात करे, तो company A risk ही है, क्योंकि company A का जो fixed cost है, वो high है, अगर यहाँ पर zero business होता है, यहाँ दो लाग का loss होगा, यहाँ पर एक लाग का loss होगा, तो सबसे पहला हमको निकालना रहता है business risk, अगर अपने को कोई भी financing decision लेना है, तो सबसे पहले हम लोग क्या calculate करेंगे, business risk, तो यहाँ पर तो चलो, हम लोग नहीं, मैंने आपको बोला कि वह आपको fasting की वज़े से मालू में, what is fixed cost, what is contribution, what is sales, what is variable cost, लेकिन सपोज, अगर आप commerce background से नहीं हो, और आपको पता करना है कि दिरा two companies, और दोनों companies के अंदर, कौनसी कंपनी का business risk जादा है, कौनसी कंपनी का business risk जादा है, तो इसके लिए friends हम लोग calculate करते हैं, operating leverage, अब यह operating leverage क्या है, मैं आपको theory notes में भी लिखा दूँगा, operating leverage क्या होता है, it is relationship between two variables, it is a relationship between two variables, जो हमको बताएगा business risk और उसको mathematically हम क्या बोलेंगे, अब ज़र आ जाए है, mathematically हम उसको क्या बोलेंगे, mathematical हम उसको बोलेंगे, degree of operating leverage, it means contribution divided by earning before interest and tax, degree of operating leverage क्या बोलेंगे, contribution divided by earning before interest and tax, what is operating leverage is, it is a relationship between two variables, जो आपको पताएगा about the business risk, देखो, इसके अंदर दो कमपीज थी हैं कि, आप देखो, अब आजाए, contribution क्या है, इसका, A का contribution क्या है, 5 lex, EBIT क्या है, 3 lex, क्या जाएगा, 1.67, B में, 5 lex, divided by 4 lex, क्या आएगा, 1.25, आपको समझ रहे कि नहीं, 5 lex divided by 3 lex, 1.67, और यहाँ पर क्या है, 1.25, इसका मतलब, इसके अंदर, business risk कि किसका ज़्यादा रहेगा, business risk कि किसका ज़्यादा रहेगा, बोलो, business risk किसका ज़्यादा रहेगा, बताइए, business risk कि ज़्यादा रहेगा, A का, because A के अंदर आपका जो fixed cost है, वो ज़्यादा है, तो अगर कोई person को financial statement नहीं देखना है, तो वो कैसे decision ले सकता है, कि जिस company का degree of operating leverage, degree of operating leverage ज़्यादा रहेगा, वो company business में high risk लेगी, वो highly risk कि रहेगी, आप बोलोगे, that is the one part, second होता है friends, degree of financial degree, DFL बोलते हैं इसको, इसमें जैसे suppose, finance means interest, इसका interest एक लाग रुपिया, इसका interest फिप्टी था होज़ेड, या इसका interest आप ले लिजे, say, इसका interest आप ले लिजे, 2 lakhs, इसका interest 1 lakh, आपका आ जाएगा, earning before tax is 1 lakh and 3 lakhs, अब अगर अगर अपन देखने जाए, तो इसके अंदर देखो, 2 lakhs रुपियस interest है, इसका 1 lakh है, interest is a fixed commitment, आपको देना ही पड़ेगा, फाइनिशल आपका commitment है, आपको पैसा देना ही पड़ेगा, तो DFL means degree of financial leverages, again, meaning क्या होता है, बाद में मैं theory notes में लिखाता हूँ, relationship between two variables, which defines the financial risk, mathematically इसको कैसे लिखेंगे, it means, यहाँ पर क्या compare करेंगे, earning, क्या compare करेंगे friends, this is your earning before interest and tax, divided by earning before tax, earning before interest and tax, divided by earning before tax, earning before interest and tax, आपका क्या है, जैसे सब्सक्राइब कंपनी A है, और कंपनी B है, earning before interest and tax, 3 lakhs, divided by 1 lakh, this comes to 3 times, और 4 lakhs, divided by 3 lakhs, this comes to 1.33, again, this company इजे risky, because this company is highly risky, this company, इजे highly risky, because this company is having a high financial risk, इसका कितना आ रहा है, 3, और इसका कितना रहा है, only, बोलो, 1.33, तो formula आपको clear हो गया, earning before interest and tax, divided by earning before tax, यह किस के लिए है, यह किसका judgment करने के लिए, यह financial, तो पहला formula आपका क्या हो गया, degree of operating means contribution, divided by earning before interest and tax, तो दूसरा आपका हो गया, earning before interest and tax, divided by earning before tax, ऐसे अगर logically भी अगर आपन देखने जाए, तो यहाँ पे, अगर आपन logically भी देखने जाए, तो यहाँ पे देखो interest cost कितना है, 2 lakhs रुपी, यहाँ पे interest cost कितना है, only one lakh, तो इसके अंदर आप देखो कितना है, तो दोनों के अंदर आपको क्या हो गया, यहाँ पे fixed cost का भी problem है, बोलो, यहाँ पे देखो fixed cost में भी problem है, और दूसरा, यहाँ पे interest में भी problem है, इसके लिए, फिर कभी-कभी क्या होगा, एक कंपनी का interest में problem है, दूसरी कंपनी का fixed cost में problem है, तो क्या करेंगे? तो हम लोग निकालेंगे इसका combined leverage, means दोनों को combine करतेंगे, अगर दोनों को combine करेंगे, तो देखो, earning before interest in tax and this is job, earning before interest in tax, आपका क्या हो जाएगा? चैंसिल, finally आपके बास क्या बचेगा? बोलो, इसे जो combined leverage और इसको क्या बोलेंगे DCL इसको your contribution divided by earning before tax contribution divided by earning before tax अब आप देख लिजे क्या था आपका combined leverage में क्या हो जागा DCL contribution divided by earning before interest अब आप देखिए contribution आपका कितना था 5 lakh 5 lakh और earning before tax कितना है 1 lakh and 3 lakh आज आई है आप जड़ा company A company B contribution file X contribution contribution 5 lakh इसका वन लेक और आपको आपको एक किलियर हो गया पहला मैंने आपको बताए था कि degree of operating leverages that is your contribution divided by EBIT बराबर mathematically आपको याद रखना है formula contribution divided by EBIT यह मैं आपको क्यों सब बता रहा हूँ क्योंकि अपने को analytical part काफी है करके ना तो कहीं आप अटके नहीं उसके लिए हैना दूसरा मैंने आपको बताया financial financial means EBIT divided by EBIT अब मैंने आपको बताया कि EBIT cancel हो जाएगा तो लास्ट में आपके बस बच्चे का degree of degree of combined leverage this year degree of combined leverage आपका क्या रहेगा friends क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था इन दोनों को combine करेंगे एक था आपका contribution divided by EBIT and EBIT divided by EBIT यह आपका क्या था DFF यह EBIT, EBIT cancel हो जाएगा finally आपके पास DCL बचेगा this is your contribution divided by EBIT वेराबर contribution आपका company A and company B company A का contribution कितना था 5 लाख company B का contribution कितना था 5 लाख divided by आपका EBT कितना है 1 lakh आपका EBT कितना है रुपीज 3 lakhs इसका मतलब यह आपका जाएगा 5 और यह आपका जाएगा 5 divided by 3 comes to 1.67 समझे हैं नहीं तो यह आपका हो जाएगा degree of combined leverage कभी कोई कमपनी का fixed cost ज़्यादा है किसी का interest ज़्यादा है तो फिर आपको combined पर decision लेनेगा जिसका combined ज़्यादा है वो highly risky रहेगी company ठीक है अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो दोनों को अगर आप multiply करोगे तो भी आपका आजाएगा देखो यहाँ पर आपका यह आ रहा था 1.6 बराबर है यहाँ पर आपका क्या रहा था 1.6 बराबर पर आपका रहा था 3 तो 1.67 इंटू 3 आपका combined leverage क्या जाएगा 5 समझे है ने सब्सक्राइब ओके तो आप पहले तीनों के एक बार आपन फॉर्मूला लिख देते यह 3 आपके leverages पहले आपका degree of operating leverage क्या रहेगा बोलो contribution divided by EBIT बराबर है दूसरा आपका रहेगा degree of financial leverage it means EBIT divided by EBIT फिर तो लों को mix कर जाएगे तो DCL आपका जाएगा degree of combined leverage EBIT EBIT cancel contribution divided by EBIT यह के लिए रुगा के लिए श्योरी मैं आपको बात में लिखाता हूँ पहले आप पूरा formula पार्ट आप समझे दो यह DOL यह DFL और यह DCL अगर दो चीजे हैं अगर उनको combine करना है तो आपको यह देखना पड़ेगा अब मैं आपको बापस से एकदम simple example लेता हूँ आप ज़रा देखिए इस अगर आइ यह स्टेट्मेंट शुइन स्टेट्मेंट शुइंग और आप इंकम ज़रा ध्यान से एक दों देखना पराबर यह आपका सपोज शेल पाच छाज पचास अजार वाइबल कोस्ट 30,000 कॉंटरिबूशन 20,000 लेश्ट फीक्स कोस्ट 10,000 earning before interest and tax 10,000 suppose tax 50% 5,000 earning after tax 5,000 number of shares 5,000 तो आपका EPS आ जाएगा 1,000 Are you following friends? यह आपका एक income statement आपको दे रख रहे है इसी जे income statement आपका sales 50,000 का है आपका sales 50,000 है variable cost 20,000 है contribution आपका 20,000 आएगा fixed cost 10,000 आएगा EBIT 10,000 tax 5,000 earning after tax 5,000 suppose इसके अंदर एक मेने situation लिया है जहाँ पे आपको interest नहीं दे रखा है बराबर है here interest is not given यह भी situation हो सकता है sales minus variable cost contribution contribution minus fixed cost earning before interest and tax and directly आपका interest का है ही नहीं तो directly जो भी amount आपका बचेगा उसके आपको tax भरना है and divided by number of shares करेंगी तो आपको EPS आजेएगा say yes ओना और आगे आज आप आजेए फ्रेंड्स सपोस्ट इस जोर statement showing in right फिर आपने लिया सपोसे sales sales 50,000 variable cost 20,000 contribution 30,000 fixed cost 20,000 earning before interest and tax 10,000 interest 5,000 earning before tax 5,000 tax 50% 2,500 your earning after tax is 2,500 suppose number of shares is 2,500 तो आपका EPS आजाएगा rupees 1 are you getting more it means आपका sales कितना हुआ बोलो 50,000 variable cost 20 contribution 30 fixed cost 20 EBIT आपका इंट्रेस इंट्रेस earning before tax tax earning after tax 25,000 यह आपका EPS आजाएगा अब जड़ा ध्यान से सुनना बराबर बोलो 1 by 1 first degree of first पता हिए degree of degree of operating leverage degree of operating leverage it means contribution divided by EBIT यह आजाएगा एक बार बोलो सब degree of operating leverage is contribution divided by अब मैं आपको कुछ जादू दिखाने वाला हूँ हाँ इसके अंदर कुछ आपको जादू दिखाने वाला हूँ वो जराब देखे क्योंकि हम जब लोग पढ़ते थे FM तो हमारे teachers का लिए तीन फॉर्मूला बनाके छोड़ देते तरह कि exam में कुछ something अलग ही आता था तो वो जादू क्या है वो मैं आपको दिखाना जाता हूँ तो contribution divided by EBIT बराबर है अब ये example को आप base example लेके चलिए आपका sales है 50,000 variable cost 20,000 contribution 30,000 fixed cost 20,000 EBIT 10,000 interest 5,000 earning before tax 5,000 tax 1 अब आपका आता degree of operating leverage क्या करेंगे contribution what is your contribution your contribution इचे 30,000 बराबर है then your EBIT is your EBIT is 10,000 बराबर अब कर degree of operating leverage क्या हो जाएगा बोलो सब लोग answer लिखो 3 then DFL right जिसी जो earning before interest and tax divided by earning before tax earning before interest tax हापका कितना है say 10,000 बराबर earning before tax हापका कितना है 5,000 यह मिलके क्या हो जाएगा 2 ओके फिर आपका हाएगा degree of combined leverage it means EBIT EBIT cancel so contribution divided by EBIT बराबर contribution कितना है 30,000 right and आपका EBIT है 5000 तो क्या हो जाएगा 6 और ऐसे भी अगर आपको 3 multiply 2 करेंगे 3 multiply 2 करेंगे तो भी आपको DCL के आजाएगा आपका 6 यह आपको clear हो जाएगा 6 6 say yes or no friends is this clear or not बराबन यह चीज़ आप ध्यान रख लिजे degree of operating leverage degree of financial leverage degree of combined leverage formula क्या हो गए एक बार में फटावर DOL degree of operating leverage contribution divided by EBIT DFL means EBIT divided by earning before tax contribution divided by earning before tax क्योंकि आपके EBIT अब आप जड़ा एक side में लिख लीजे आपके क्या-क्या answer आए थे आपके answer आए थे यह इसको ले नी जा DOL degree of operating leverage 3 then financial 2 यह मिलके आपका हो जाएगा 6 बराबर अब मैं आपको एक चीज बोलता हो घरके न और आगे अपन क्या कर सकते हो आप जड़ा देखिए करके न suppose यह आपको बोलता है suppose यह आपको बोलता है कि अगर मेरा sales 10% से increase होता है अगर मेरा sales 10% से increase होता है तो मेरा EBIT कितने से increase होगा अगर मेरा sales 10% से increase होता है तो मेरा EBIT कितने से increase होगा बराबर अगर मेरा sales 10% से increase होता है तो मेरा EBIT कितने से increase होगा अगर मेरा sales 10% से increase होता है तो मेरा EBIT कितने से increase होगा बराबर यह मैं आपको जादू मन तक पहले तो आप करके देख लो बराबर 10, 10% का मतलब है कि आपका sale हो जाएगा 55,000, बराबर 50,000 प्रस 10% of variable cost increases or decreases according to production, right, according to sales, 20 का क्या हो जाएगा 22, इसका मतलब आपके पास क्या बच्चा 33, इसका मतलब अगर आपका sale 10% से बढ़ गया, अगर आपका sales 10% से बढ़ गया and आपके पास degree of operating average है 3, इसका मतलब आपका EVIT है, वो कितने से बढ़ जाएगा 30%, 3 times हो जाएगा, यह जादू है, यह आप जारा ध्यार लगना, अगर मैं यह नहीं भी करूं तो भी आपको बता दूंग, अगर यह 10% से बढ़ आपके पास कितना है, 3, इसका मतलब 10 multiply by 3, इसका मतलब आपका जो EVIT है, वो कितने से बढ़ जाएगा 30%, similarly, 30% से कम भी हो जाएगा, देखो, अगर आपको 10% से कम करना से, इसका मतलब मेरा सेल कितना हो जाएगा, 45, मेरा variable cost कितना हो जाएगा, this is 18,000, it means 45 minus 18 is 27, मेरा यह 20,000, मेरा यह क्या आएगा, 7,000, कितने से हो गया, 10, 10 का 3 times 30%, 30% आप माइनस करोगे, 10,000, से आपका क्या आज जाएगा, 7,000, यह लॉजिक आपको समझना है, मतलब यह relationship पर अगर आपका operating leverage, अगर आपका operating leverage, 3 times है, इसका मतलब आपका EBIT sales के similar उसमें जाएगा, वराब इसकी उपर एक formula और अपन डबलब करके देंगे, पहले आप logic समय लिएगे, राइट, less, what is the interest cost? 5000, अपका क्या आजाएगा? 8,000, what is the interest cost? 5000, आपका क्या आजाएगा? 2000, आपका क्या आजाएगा? 2000, बराबर अब देखो, 8,000, कितना था? EBIT आपका 5, 5 से क्या हो गया? 8, इत मींस कितने से बढ़ गया? 3000, 5000 बेस से आपका 3000, इत मींस 60%, क्यों? combined leverage आपका क्या है? 6, अगर आपका combined leverage 6 है, तो आपका EBIT क्या होगा? 60% effect आएगा, उसका directly, 10 का 6, 10% का 6, इसका मतलब क्या होगा? 60% से तो बढ़ेगा, और 60% से ही कम होगा, आपका, आप देखो जाएगा, 5, 5 का 8 क्या हो गया? 8, minus 5 divided by 5 into 100, आपका क्या हैगा? 60, 5 minus 2 divided by 5 into 100, and this comes 60%, तो आपका directly आपका हो जाएगा, 60% करके, तो आपको ये जादू पता होना चाहिए, अगर मेरा, what is the relationship, तो relationship, अगर मेरा, अगर मेरा sales 10% से increase होता है, और मेरा operating leverage, अगर मेरा operating leverage 3 है, तो मेरा EBIT 30% से बढ़ेगा, 30 से ही कम हो जाएगा, अगर मेरा compliance leverage 6 है, तो 60% से बढ़ेगा, और 60 से ही कम हो जाएगा, इसके लिए, अपन क्या करते हैं, ये, इसके, formulae or develop हो जाते हैं, जैसे, आप ये ले लिजे, directly अगर अपन को करना है, मैं काफी आपको समझ कराऊंगा, तब आप देख लेना, अच्छे से होत, पहले आप ज़रा एक एक चीज को ज़रा समझ ये करके, क्या बोलना चाहरा हूँ, एक एक चीज को आप ज़रा समझ जाएंगे लोजिक आपके clear हो जाएंगे, तो फिर कोई problem नहीं, तो पहला formula आपका आता है, अब नया formula आपको बनेगा, मैं formula अलग से लिखा दूँ आपका, A-D-O-L, degree of operating leverage, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, DFL, percentage change in EPS, divided by percentage change in EBIT, then DCL, percentage change, अब यह आपका कर जाएगा, EPS, divided by percentage change in sales, आलग से मैं आपको formula लिखाता हूँ, जैसे suppose, आपको दे रखा है, sales, sales, अभी अपन निकाला था, 50,000, variable cost, in color difference, variable cost, 20, contribution, 30, fixed cost, 10, EBIT, 20, interest, 10, EBIT, 10, tax, 50%, 5, earning after tax, 5, दिवारे भी suppose number of shares, 5000, EPS, 1, से यास होनों, अब एक एक चीज़ को आप ध्यान से देखना है जे रहे हैं ना, सारे formula आपको के लिए कर जेता हूँ, sales, sales आपका 50,000, variable cost, आपका 20,000, बोलो, sales सापका 50,000, रिके, variable cost आपका 20,000, contribution 30,000, its cost 10,000, earning before tax 20, interest 10, earning before tax 10,000, tax 5, earning after tax 5, divided by 5 and this comes to 1, अब आपन आपने काली इंच, degree of, यह आपका, पहला आपका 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 आपका, degree of operating degrees, what is the contribution, contribution is 30, divided by EBIT 20, यादे ना, formula बोलो, 1.5, 10, उसके बार, degree of financial leverage, वो क्या रहेगा, EBIT, EBIT is, EBIT is 20, divided by EBIT is 10, this comes to 2, degree of combined leverage, it means, यह, 20,000, 20,000 cancel, it means, 30, divided by 10, and this comes to 3, अब ऐसे multiply भी करेंगे, 1.5, 2, 1.5 into 2, and this comes to 3, बड़ा बड़ा है, यह भी आपका आजाए, यह तो आपने simple formula से, फिर मैंने आपको चाप formula चिखाया, कि अगर आपका sales, अगर आपका sales, 10% से increase हो रहा है, अगर आपका sales, 10% से increase हो रहा है, तो आपका EBIT, कितने से होगा, 10 into 1.5, इसका मतलब, 15% से increase होना चाहिए, जादू है यह, क्यों, क्योंकि आपका operating leverage है, 1.5, तो आपका EBIT कितने से increase होना चाहिए, 15% से, आपका EBIT कितने से होगा, multiply by 3, it means 30% से, it means कितने से होगा, 30% से, can you verify the answer, can you verify the answer, देखो, 50, 50 की जगे sales कितना हो गया, 55, 50 की जगे sales कितना हो गया, 55, 20 की जगे variable cost, 22, it means 55 minus 22 is 33, 33, 33 minus 10, आपका कितना हो गया, 23, 20,000, 15% एड़ करो, देखो जरा, ताली बजाओ, 23,000, 15% एड़ करो, 15% एड़ करो, क्या आजाएगा, 23, minus 10,000, आपको क्या आएगा, 13,000, 13,000 मत्तब 10, plus 30% आपका करोगरे, 13,000, तो इसी चीज़ को यही formula आपका क्या हो जाएगा, पहला, यह आपका degree of operating leverage, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, पर यह आपका, DOL आपको क्या दे रखा है, 1.5, percentage change आपका sales में क्या था, 10, इसका मत्तब percentage change in EBIT क्या आजाएगा, 15%, जब तरेक्ली multiply, तो इसका मत्तब formula आपका क्या हो जाएगा, यह 3 formula, पहले logically आपको clear हुआ के ने, degree of operating leverage, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, then DFL, it means percentage change in EPS, divided by percentage change in EBIT, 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 cancel हो जाएगा, it means degree of combined leverage will be percentage change in EPS, divided by percentage change in sales, यह आपको लिखाऊँ हुआ, अलग से formula, लेकिन आप logic को समझ दीजिए धर के न, percentage change in EBIT, divided by percentage change in sales, देखो percentage change in sales, अपना क्या था, 0.8, और अपना operating leverage क्या था, 1.5, इसका मतब percentage change in EBIT क्या आगया था, 15%, देखो जरा आपके क्युश्चे नहीं, हर चीज़ को comparative करके देख लो, आप करके न, तो आपको logic clear हो जाएगा, तो यह तीन नए formula डबल अप हुए, लेकिन पहले logic से जाएगा, logic अगर आप देखोगे न, तो आपको clear हो जाएगा, एक्डम न, कि अगर यह directly भी अपन कर सकते हैं, यह अगर अपन directly भी कर सकते हैं, अगर मेरा sales बढ़ रहा है, अगर मेरा sales 10% से बढ़ रहा है, 50 की जिगा 55 हो गया, तो 20 की जिगा 22 हो जाएगा, परावत, तो मेरा 33, 10, तो मेरा यह क्या जाएगा, 15% change जाएगा, और मैं आपको एक लोजिक बता तो, जैसे suppose, आपको दे रखा है, say, sales एक लाख, आपका variable cost, 50,000, contribution, 50,000, fix cost, 20,000, आपका EBIT, 30,000, बराबर है, अब आप operating leverage इस में निकाल सकते हो, operating leverage, बताएगे, contribution, divided by EBIT, for your contribution, 50,000, for your EBIT, 30,000, it means 50 divided by, या इसको आप फुल्टा ले लेगे, यहाँ चलो ठीक है, 1.67, यह आपका क्या हो गया, operating leverage, अब एक एक करके जरा समय बात को करके, आपका operating leverage क्या हो गया, 1.67, अब अगर सपोज आपका sales, one leg का है, variable cost 50,000, contribution 50, fixed cost 20, अगर यह sales आपका 10% से बढ़ता है, इसका मतलब one leg 10 हो जाएगा, यह आपका 55 हो जाएगा, यह आपका 45 हो जाएगा, 55, यह 55 हो जाएगा आपका, 55 में 20 आपका निकल जाएगा, यह आपका balance बचेगा, 35, ठीक है, 30 की जगा 35 पे इतने से बढ़ गया, 5000, 5000 divided by 30,000 into 100, देखो ज़रा, इतने से बढ़ गया, 5000 divided by 30,000 into 100, कितने से बढ़ गया, 5000 divided by 30,000 into 100, कितने से हो गया, 16.67, आपका सेल कितने से बढ़ा, 10, आपका, यह कितना है, 1.67, तो 1.67 into 10, 16.67, इसका मतलब क्या हो गया, operating leverage is equal to percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, percentage change in sales, operating leverage, operating leverage कितना है, अपना 1.67, percentage change in sales, यह आपको निकलना है, क्या आएगा, 16.67, और मैं आपको एक लोजिक बताता हूँ, जैसे सपोस, अगर आपको दे रखा है, sales, sales से रखा है, say, 50,000, आपका variable cost आपको दे रखा है, 20,000, पराबर, आपका contribution आएगा, say, 30,000, आपका fixed cost आएगा, say, 10,000, आपको EBIT आएगा, say, 20,000, यह clear हुआ के लिए, sales से आपका 50,000, variable cost, 20, contribution 30, fixed cost 10, यह आपका 20, बड़ाबर है, अब देखो, अब इसमें और एक तरीका में आपको बताता हूँ, operating leverage निकालने का, है न, operating leverage अपन कैसे निकाल सकते हैं, अब यह situation है, अब ऐसे देखने जाएंगे तो बोलो, operating leverage के आएगा, आपका contribution, contribution is 30,000, divided by, EBIT 20,000, क्या आएगा आएगा, आपका 1.5, operating leverage यह जाएगा, मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, इसके अंदर आपका PV ratio क्या आएगा, और इस PV ratio, याद है कॉस्टिंग में, मार्जिनल कॉस्टिंग, कौन सा टोपिकता PV ratio के लिए, मार्जिनल कॉस्टिंग, मार्जिनल कॉस्टिंग मींज क्या, contribution 30,000, divided by 50,000, into 100, and this comes to, अगर आपको FM सीखना है, तो आपका कॉस्टिंग पार्ट बहुत अच्छे से आना चाहिए, 60% हो गया, 60% हो गया, इसका मतलब आपका break-even point क्या आएगा, क्या दे ब्रेक-even point, fixed cost divided by PV ratio, परावर, for your fixed cost, 10,000, for your PV ratio, 60, into 100, आपको क्या आएगा, it means, 10,000 divided by 0.6, and this comes to, 16666.67, यह आपका क्या आएगा, break-even point, after the break-even point, जो भी बच्चेगा, उसको अपन क्या बुलते हैं, MOS, यादे आपको, तानी की costing में अपन कराते थे, यह आपका degree of operating leverage आगया, यह आपका PV ratio आगया, PV ratio इसे contribution divided by sales, BEP fixed cost divided by PV ratio, यह आगया आपका, अब देखो, आपका sales, sales कितना है, 50,000, उसमें से आपका BEP sales कितना है, 16666.67, तो आपका MOS sales कितना बचेगा, it means 50,000 minus 16666.67, it means आपका बचेगा, 33333.33, it means 33333.33 divided by 50,000, आप करिये, क्या आएगा, it means divided by 50,000, this comes to 0.67, यह आएगा 0.67, यह आपका 1 हो गया, यह आपका 0.33 हो गया, क्योंकि यह आपका 0.67 है, अब अगर 1 को आप 0.67 से डिवाइट करोगे, तो आपको क्या जाएगा, operating leverage, यह को ज़रा 1 divided by 0.67, आपका operating leverage आ रहा है, आपका 1 point, अगर sales को, अगर आप MOS sales के proportion से डिवाइट करोगे, तो भी आपको क्या आजाएगा, तो भी आपको क्या आजाएगा, बोलो, तो भी आपको क्या आजाएगा, अगर आप MOS sales के proportion से डिवाइट करोगे, तो भी आपको क्या आजाएगा, operating leverage, यह जादू ही खला है, जब तक आपको costing clear नहीं है, तब तक देखो, वापस एक example लेता हूँ, last example है, जैसे suppose आपका sales, sales से आपका 50,000, बराबर आपका variable cost, 20,000, ठीक है, यह 30,000, आपका contribution, 20,000, पराबर, आप fixed cost, suppose से 10,000, आपका EBIT क्या आएगा, EBIT आएगा, 10,000, पराबर, अब पहले PV ratio निकाल दो, PV ratio आपका क्या आएगा, contribution, 20,000, बोलो फड़ाबर, डिबारेद बाई 50,000, यह आपका क्या आएगा, 40%, बराबर है, BEP आपका क्या आएगा, BEP आपका आएगा, fixed cost, fixed cost कितना है, 10,000, 10,000 divided by 40 into 100, rate, it means, 10,000 divided by 0.4, अपका कितना आएगा, 25,000, बराबर है, आपका total sales कितना है, आपका total sales है, 50,000, उस में से आपका BEP sales कितना है, 25,000, मैंने बताया था ना, costing में, तो बागी का जो बचेगा, वो क्या हो जाएगा, MOS, अब 50 में से 25 यह है, तो 0.5 हो गया, 50 में से 25 यह है, तो 0.5 हो गया, आदे लोगों को समझी नहीं रहा, कैसे हो गया, इतनी सरे बाई, 25,000 divided by 50,000, आपका क्या आएगा, 0.5, और 25,000 divided by 50,000, आपका क्या आएगा, 0.5, बराबर, हम मैंने आपको क्या बुला था, कि sales को अगर MOS से डिवाइट करेंगे, तो क्या आएगा, operating leverage, sales कितना है, 1, MOS से क्या आए, 0.5, आपका operating leverage क्या आएगा, 2, verify कर लो, guarantee है, बहुत नहीं आए, तो आप बोल दे रहा, contribution 20,000, contribution 20,000, divided by EBIT 10,000, आपका क्या है, यह साब आपको missing figure के ताइम पर याद आएगा, तो आपको formula finally लिख जेता हू, एक मैंने आपको लिखा है था, DOF, degree of operating leverage, it means contribution divided by EBIT, okay, degree of financial leverage, EBIT divided by EBIT, वराबर, degree of combined leverage, EBIT, EBIT cancel हो जाएगा, contribution divided by EBIT, यह दोनो cancel हो जाएगे, EBIT, EBIT, contribution EBIT, यह दोल, degree of, degree, degree of operating leverage, degree of operating leverage, percentage change in EBIT below, divided by percentage change in sales, BFF, percentage change in EBIT, percentage change in EBIT, percentage change in EBIT, BCL, percentage change in EPS, divided by percentage, percentage change in sales, संक्स करेंगे तो और के लिएर होगा, यह ना, पराबर, फिर लास्ट मेंने आपको क्या बताय था, degree of operating leverage क्या हो सकता है, sales, divided by MOS, अगर आप इससे divide करेंगे, तो भी आजाएगे, theory notes और बापस से repetition मैं आपको बाद में करता हूँ, thank you very much.